हेलो एवरीवन, मैं हूँ Sona Uniyal और रोज़ की तरह हर बार एक नई कहानी के साथ आपके सामने पेश हूँ। आज हम बात करेंगे भंवरे की। जी हाँ, ये वही भंवरा है जो फूलों के ऊपर मंडराता फिरता है। असल में वैज्ञानिकों के अनुसार भंवरे का शरीर बहुत ही भारी होता है और कहा गया है कि विज्ञान के हिसाब से वो उड़ नहीं सकता। लेकिन भंवरे को ये बात मालूम नहीं होती, इसलिए वो कई बार असफल होकर उड़ता है, गिरता है, उड़ता है, गिरता है और लगातार असफलताओं के बाद भी वो आखिरकार उड़ ही जाता है। दोस्तों, दुनिया में नामुमकिन कुछ भी नहीं। एक्चुअली नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। ये नामुमकिन ये नामुमकिन शब्द जो है ना, वो हम ही लोगों ने बनाया है। आपको पता होगा, जब टेलीफोन या फिर एयरक्राफ्ट का आविष्कार नहीं हुआ था, तब विज्ञान और दुनिया भी यही सोचती थी कि सैकड़ों मीलों तक आवाज़ किस तरह से पहुँच सकती है। हर कोई यही सोचता था कि ये तो नामुमकिन है, लेकिन आज मोबाइल हर किसी की ज़िंदगी का हिस्सा है। इसी तरह एयरक्राफ्ट भी जब विल्बर और ऑरविल राइट ने बनाया, तब सब लोगों ने यकीन किया कि एक देश से दूसरे देश तक आसानी से हवाई जहाज़ से जाया जा सकता है। जबकि पहले हर किसी का यही सोचना था कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि हम एक देश से दूसरे देश उड़ कर जाएं। इसीलिए खुद पर भरोसा रखें और यकीन करें कि दुनिया में नामुमकिन शब्द कुछ भी नहीं। तो ये थी आज की कहानी। अगली कहानी कुछ नए अंदाज में फिर से पेश करूंगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Bye bye.